नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करेंगे professional examination board high school teacher eligibility test 2018 यानी 2 फरवरी 2019 को ढाई बजे से लेकर पाँच बजे तक मध्य प्रदेश में जो टेट का एग्ज़ाम हुआ था, उसके हिंदी विषय के 150 क्वेश्चनों से संबंधित इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। मैं आपको इस वीडियो के अंदर 150 के 50 क्वेश्चन बताऊँगा। दोस्तों, आने वाली यूजीसी नेट, जेआरएफ और राजस्थान फ़र्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा और कॉलेज व्याख्याता भर्ती परीक्षा में इन्हीं क्वेश्चनों में से कई क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन को ज़रूर दबाना। तो दोस्तों, देखते हैं पहला क्वेश्चन, सुशांत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग और मूल शब्द के लिए सही विकल्प चुनिए। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, सु प्लस शांत। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, मखमल के झूले पड़े हाथी सा टीला में कौन सा अलंकार है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, लुप्त उपमा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण में भाषा का विश्लेषण किस स्तर पर नहीं किया जाता? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, शब्दावली तथा अनुवाद के स्तर पर। चौथा क्वेश्चन था, दिए गए शब्दों के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए, कामदेव। तो दोस्तों आपको कामदेव के पर्यायवाची बताने थे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, मदन, कंदर्प, मनमंथ और मनोज। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अगम का विलोम शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही उत्तर था एक नंबर, सुगम। नेक्स्ट क्वेश्चन था, नरसिंह में कौन सा समास है? तो इसका सही उत्तर था तीन नंबर, कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन था, ईसा का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही उत्तर था एक नंबर, ईसा। अगला क्वेश्चन था, रीता गाना गाती है में कौन सा वाच्य है? तो इसका सही उत्तर था चार नंबर, कर्तृवाच्य। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अंगुली उठाना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से कौन सा है? तो इसका सही उत्तर था एक नंबर, दोष निकालना। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, जहाँ जाना न संभव हो के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही उत्तर था एक नंबर, इस सॉरी इसका सही उत्तर था दो नंबर, अगम्य।
इसके बाद में अगला क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें गद्यांश था और गद्यांश का क्वेश्चन पूछा गया था, अन्य विचारकों के क्या क्षेत्र रहे? तो इसका सही उत्तर था, उनका क्षेत्र प्राय आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक ही रहा, तीन नंबर। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी गद्यांश था, इसका पहला क्वेश्चन था, मानव समाज में कौन सा समास है? तो इसका सही उत्तर है एक नंबर तत्पुरुष समास। दोस्तों ये क्वेश्चन डिलीट होने लायक है, इसके अंदर सही उत्तर होगा दो नंबर द्वंद्व समास। इसके बाद में तीसरा क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी गद्यांश था, इसका क्वेश्चन पूछा गया था, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? तो इसका सही उत्तर था तीन नंबर एक प्रत्यय। इसके बाद में चौथा गद्यांश पूछा गया था, इसका पहला क्वेश्चन था, उपर्युक्त अवतरण का उचित शीर्षक बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गोविंद सिंह जी की देन, तीन नंबर। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन पूछा गया था, रोहुई सब मिली आवही भारत बाही, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई, ये पंक्ति किसकी है? तो इसका सही उत्तर था भारतेंदु हरिश्चंद्र, दो नंबर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आगे नाथ ना पीछे पगहा लोकोक्ति का क्या अर्थ है? इसका सही उत्तर था जिसका कोई सगा संबंधी नहीं हो, तीन नंबर। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सन 1936 में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना और प्रथम अधिवेशन किस शहर में हुआ था? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर लखनऊ में। अगला क्वेश्चन था, यथाविधि में कौन सा समास है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन था, निम्न में से कौन सी प्रवृत्ति नई कविता में नहीं दिखाई देती? इसका सही उत्तर है चार नंबर सामाजिक यथार्थ के प्रति रहस्यवादी दृष्टिकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, रूपक के प्रकारों के लक्षणों में से निम्न में से कौन सा कथन असंगत है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर प्रहसन में करुण रस की प्रधानता होती है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति के छह भेद किए थे, उनमें से निम्न में से कौन सा भेद नहीं है? इसका सही उत्तर है तीन नंबर व्याकरण वक्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आचार्य भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र के रूप में कितने भेद किए हैं? सही उत्तर होगा तीन नंबर दस भेद। अगला क्वेश्चन है, आचार्य नंददुलारे वाजपेयी को किस प्रकार का आलोचक माना जाता है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर सौष्ठववादी। अगला क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा करत स्मृति की रेखाएँ की विधा क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर रेखा चित्र। अगला क्वेश्चन है, राजनीति के क्षेत्र में जो समाजवाद या साम्यवाद है, साहित्य के क्षेत्र में वही है। इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रगतिवाद, यानी दो नंबर। अगला क्वेश्चन है, उसने कहा कि मैं निर्दोष हूँ, इस वाक्य को सरल वाक्य में किस प्रकार कहेंगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, उसने अपने को निर्दोष बताया, दो नंबर। अगला क्वेश्चन है, एक विपत्ति के बाद दूसरी विपत्ति आना किस मुहावरे का अर्थ है? तो सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, कोड में खाज होना। अगला क्वेश्चन है, हम खा चुके, इनमें कौन सा वाक्य है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, विधिवाचक वाक्य। अगला क्वेश्चन है, जेब भरना मुहावरे का अर्थ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, रिश्वत लेना। अगला क्वेश्चन है, जिसे गुप्त रखा जाए उसे एक शब्द में क्या कहेंगे? गोपनीय। नेक्स्ट है, लड़का रोटी खाता है, इस वाक्य का कर्मवाच्य क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा, रोटी लड़के के द्वारा खाई जाती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर। अगला क्वेश्चन है, तुम घर जाओ, इसमें कौन सा वाक्य है? सही उत्तर होगा तीन नंबर, आज्ञावाचक वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम घर जाओ वाक्य का निषेधवाचक वाक्य होगा। सही उत्तर होगा तीन नंबर, तुम घर मत जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो अतिथि का सत्कार न करे उसे क्या कहेंगे? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, आते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक का संधि विच्छेद कौन सा होगा? सही उत्तर होगा चार नंबर, प्रति धन एक। अगला क्वेश्चन है, अरे वाह तुम प्रथम आ गए, कौन सा वाक्य है? सही उत्तर होगा एक नंबर, विस्मयवाचक वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान तुम्हारी यात्रा सफल करे, कौन सा वाक्य है? सही उत्तर होगा एक नंबर, इच्छावाचक वाक्य। अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद के किस उपन्यास को किसानी जीवन का महाकाव्य कहा जाता है? सही उत्तर होगा एक नंबर, गोदान, जो सन 1935 में लिखा गया था, इसे किसानी जीवन का सुलगता दस्तावेज भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कवि ने स्वयं को हिंदुस्तान की तूती कहा है? सही उत्तर हो जाएगा अमीर खुसरो, तीन नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस काव्य संकलन के लिए महादेवी वर्मा को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर यामा। सन उन्नीस सौ बयासी में महादेवी वर्मा को यामा कृति को आधार बनाकर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पत्र का कौन सा भेद नहीं है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर भोजपत्र। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शुक्ल युग के आलोचक नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी है, ये शुक्ल युग के आलोचक नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा निबंध प्रकार हिंदी में प्रचलित नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा निबंध का गुण नहीं है? सही उत्तर होगा दो नंबर संक्षिप्तता। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा नाटक सर्वेश्वर दयाल सक्सेना कृत नहीं है? आषाढ़ का एक दिन चार नंबर, ये नाटक मोहन राकेश के द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित रचना कौन सी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर लहर, ये जयशंकर प्रसाद के द्वारा रची गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सर संक्षेपण की विशेषता नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संवाद संवादशीलता चार नंबर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रस दोष किस स्थिति में नहीं माना जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, रस के अंगों का अनुकूलन वर्णन हुआ हो। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से निबंध का कौन सा भाग नहीं है? तो निबंध का भाग एक नंबर है, चरित्र चित्रण निबंध का भाग नहीं होता है। अगला है, देवनागरी लिपि का मूल स्रोत क्या है? सही उत्तर होगा चार नंबर, ब्राह्मी लिपि। अगला क्वेश्चन है, व्यंजना सब शक्ति के कितने उपभेद होते हैं? सही उत्तर हो जाएगा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यंजना से प्रतीत होने वाले अर्थ को क्या कहा जाता है? व्यंग्यार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना लोकोक्ति का अर्थ क्या है? सही उत्तर हो जाएगा अपनी प्रशंसा स्वयं करना, एक नंबर। अगला है, मनोज मदन अनग नीचे दिए गए विकल्पों में से किसके पर्यायवाची हैं? सही उत्तर होगा एक नंबर कामदेव के, सॉरी दो नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक भारतीय भाषाओं का सर्वप्रथम वर्गीकरण किस विद्वान ने किया था? सही उत्तर हो जाएगा तीन number doctor A F R Harnle. Next question है, लक्षणा के आधार पर कौन सा छंद दोहा का विपरीत माना जाता है? सोरठा।
नेक्स्ट है, हिंदी की पहली महिला कहानीकार किसे माना जाता है? बंग महिला। बंग महिला का उपनाम राजेंद्र बाला घोष था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी काव्य में जो छायावाद युग है वही हिंदी उपन्यास और कहानियों के संदर्भ में प्रेमचंद युग है। सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर प्रेमचंद युग। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। सही उत्तर होगा एक नंबर देवनागरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड। अगला क्वेश्चन है, ग्राम्य दोष कहा जाता है जहां ग्रामीण बोलचाल के शब्दों का शिष्ट साहित्य में प्रयोग होता है। सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबका निचोड़ लेकर तुम सुख से सुख जीवन में, बरसों पर बात हिमकन में, सा आंसू इस विश्व सदन में। प्रस्तुत पंक्ति निम्न में से किसकी है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर जयशंकर प्रसाद की। अगला क्वेश्चन है, चिड़ीमार में कौन सा समास है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहृदय के हृदय में स्थित बाहों को आशावादन योग्य बनाने वाले उपादानों को क्या कहा जाता है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर विभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छायावाद शब्द का प्रथम प्रयोक्ता किसे माना जाता है? चार नंबर मुकुटधर पांडे को। अगला क्वेश्चन है, वाक्य रसात्मक काव्यम किस आचार्य द्वारा दी गई काव्य की परिभाषाएं हैं? आचार्य विश्वनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर फ्रांसीसी भाषा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरिच पालगोमरा का स्कूटर, पीली छतरी वाली लड़की और मोहनदास कहानियों के कहानीकार कौन हैं? सही उत्तर होगा तीन नंबर उदय प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, उसने कहा था कहानी का नायक निम्न में से कौन था? सही उत्तर हो जाएगा लहना सिंह दो नंबर। उसने कहा था कहानी सन 1915 में चंद्रधर शर्मा गुले के गुलेरी के द्वारा लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन है, राहु के अन्वेषी निम्न में से किन कवियों को कहा जाता है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर तार सप्तक के कवियों को। अगला क्वेश्चन है, भाषा शब्द किस धातु से बना है? सही उत्तर होगा एक नंबर भस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुनाहों का देवता किसके द्वारा लिखित उपन्यास है? धर्मवीर भारती के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनक कनक ते सोगुनी मादकता अधिकाय, वो पाए बोराय जग खाए बोराय, इस दोहे में कौन सा अलंकार है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर यमक अलंकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी शब्द किस भाषा का है? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर ईरानी भाषा का शब्द है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्तिकालीन किस काव्य धारा में परमात्मा को स्त्री तथा आत्मा को पुरुष रूप में चित्रित किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर सूफी काव्य धारा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौराहा में कौन सा समास है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर दिग्गु समास, क्योंकि ये संख्यावाची शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडमिनिस्ट्रेशन का हिंदी रूपांतरण क्या होगा? सही उत्तर होगा दो नंबर प्रशासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नायक का संधि विच्छेद कौन सा है? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर ने धन अक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस वाक्य में एक क्रिया और एक कर्ता हो उसे कौन सा वाक्य कहेंगे? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर सरल वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किस कवि ने की थी? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर श्यामलाल पार्षद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रज भाषा किस क्षेत्र में बोली जाती है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर ब्रज भाषा मथुरा में बोली जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? सही उत्तर होगा दो नंबर बाईस भाषाओं को। अगला क्वेश्चन है, संस्कृत शब्दों से विकसित शब्दों को क्या कहा जाता है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर। अगला क्वेश्चन है, एक अच्छे निबंध में कौन सी विशेषता नहीं होती है? सही उत्तर हो जाएगा अपनी बात कहकर दूसरों की बात भी सुननी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सा निबंध का गुण है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर विचारों की स्वाधीनता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने कुल कितनी कहानियां लिखी थी? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपने जीवन में तीन कहानियां लिखी थी। सुखमय जीवन 1911, बुद्ध का कांटा 1914, उसने कहा था 1915। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वार्धा के संस्थापक कौन थे? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी कविता में प्रयोगवाद का परिवर्तन किस काव्य संकलन से माना जाता है? सही उत्तर होगा तार सप्तक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में सोनेट लिखने के लिए कौन सा कवि प्रसिद्ध है? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुस्वार वास्तव में नासिक्य व्यंजन होते हैं। सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्ष संयुक्त व्यंजन का निर्माण किन दो वर्णों के सहयोग से हुआ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा रानी में कौन सा समास है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तहा लेना मुहावरे का अर्थ है? सही उत्तर होगा दो नंबर, पता लगाना। नेक्स्ट है, रीति संप्रदाय के प्रवर्तक किसे माना जाता है? वामन को। नेक्स्ट है, कुप्पी टोपी नीर पापड़ किस भाषा परिवार से हिंदी में आगत शब्द हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, द्रविड़ भाषा परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी भाषा से क्या आशय है? एक प्रांत की बोली, तीन नंबर। उर्वशी किसके द्वारा रचित है? रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा रचित हैं और इसी कृति को आधार बनाकर सन उन्नीस सौ बहत्तर में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, मृग नयनी किसके द्वारा रचित है? वृंदावन लाल वर्मा के द्वारा, जिनको बुंदेलखंड का चंद्र बरदाई भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, तमस के लेखक कौन है? तो सही उत्तर हो जाएगा भीष्म साहनी। ये सन उन्नीस सौ बहत्तर में भारत पाक विभाजन की त्रासदी पर लिखा गया उपन्यास है। अगला है, नई पौध के लेखक कौन है? सही उत्तर हो जाएगा नागार्जुन। अगला क्वेश्चन है, राग गोविंद किसके द्वारा रचित है? सही उत्तर होगा चार नंबर मीराबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल वाक्य किस भेद के अंतर्गत आता है? सही उत्तर होगा तीन नंबर, रचना की दृष्टि से किए गए भेद के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवा बावनी के रचनाकार कौन हैं? तो इसका सही उत्तर होगा चार नंबर भूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीकरण का विलोम क्या होगा? सही उत्तर होगा तीन नंबर विस्मीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परीक्षण का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर परीक्षण। नेक्स्ट है, मधुशाला काव्य के रचयिता कौन हैं? हरिवंश राय बच्चन, जो सन 1935 के अंदर ये कृति लिखी गई थी और हरिवंश राय बच्चन की ये पहली कृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोजनामूलक हिंदी को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक number financial Hindi. Next question है, संतोषी का विलोम क्या होगा? असंतोषी। अगला क्वेश्चन है, पार्वती मंगल किसके द्वारा रचित ग्रंथ है? तुलसीदास के द्वारा, तीन नंबर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो छात्र परिश्रम करेंगे उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी, इस वाक्य का सरल वाक्य क्या होगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा परिश्रमी छात्र अवश्य सफल होंगे।
तो दोस्तों, इस पेपर के अंदर 100 क्वेश्चन थे, वो हिंदी साहित्य के थे और 10 क्वेश्चन व्याकरण के थे। तो हमने इस वीडियो के अंदर 110 क्वेश्चन देख लिए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है जीके, इंग्लिश और वहाँ के लोकल जीके के क्वेश्चन। इसके बाद में इंग्लिश के क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन था, इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। दूसरा क्वेश्चन था, इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर। तीसरा क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर। चौथा क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा बत्तीस पाँच सौ बयालीस, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पांचवा, इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर। छठवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर। सातवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर होगा तीन नंबर। आठवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन जनरल नॉलेज के थे, इसका सही उत्तर हो जाएगा कानून और न्याय मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोनेरी हम्पी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो सही उत्तर हो जाएगा शतरंज से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा Shri Singaji thermal power station. Next question पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा I C A R D A. पांचवा क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ये योजना विकलांगता के प्रकार से परे लाभार्थियों को समान कवरेज प्रदान करती है। कैटरीना पाया जाता है गाजर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर होगा पाँच। मध्य प्रदेश राज्य योजना आयोग के कितने अंशकालिक सदस्य हैं? ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है भोपाल। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है रूपांकर। इसके बाद में रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे गए थे, छब्बीस, सैंतीस, पचास, पैंसठ। नेक्स्ट संख्या होगी बयासी। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, औसत ज्ञात करें तो पैंसठ, नवासी, सौ, अट्ठानवे, नवासी। इसकी नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट संख्या है वो छियासी होगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर। पांचवा क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा दो सही छः बटा ग्यारह और ओब्लिक दो मिनट छः बटा ग्यारह मिनट। इसके बाद में सातवां, छठवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है एक नंबर तेरह। सातवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है एक नंबर चौंतीस। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर था थार्नडाइक। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है गहन चिंतन। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर होगा फ्लैंडर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है थॉर्नडाइक। इसके बाद में नेक्स्ट है, इसका सही उत्तर था ज्ञान स्तर। छठवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है बाह्य प्रेरणा। सातवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है अनुमानी विधि। आठवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें है तेईस जोड़ी गुणसूत्र। नौवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है संचार के लिए शब्दार्थ बाधा। और दसवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है समस्वरित और विषम स्वरित प्रवृत्तियों के बीच एक संघर्ष। ग्यारहवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर है एक ज्ञानात्मक गतिविधि। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, स्मृति विज्ञान है, इसका सही उत्तर हो जाएगा स्मृति सहायक। तेरहवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर था सुकरात। और चौदहवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर था बुद्धि विश्लेषणात्मक, रचनात्मक और व्यवहारिक बुद्धिमत्ता की एक अंतःक्रिया है। पंद्रहवां क्वेश्चन पूछा गया था, इसका सही उत्तर था अधिगम की शैली। तो दोस्तों इस प्रकार एमपी टेट के अंदर 2 फरवरी 2019 जो सेकंड पारी के अंदर पेपर हुआ था, उसके 150 क्वेश्चन इस प्रकार पूछे गए थे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन को जरूर दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।